मनीज कर्षप ने अपने भाई को एक फर्मान दिया भाई की एक जो पत्रकार के साथ इतना गलत हुआ है उसको सुबह चार बजे भून दिया गया उसके परिवार के साथ खड़े होई है आप और जाके कुछ आर्थिक तरीके से मदद कीजे आपने आर्थिक रूप से भी मद डरी हुई है जब उनके फादर बोले कि हाज मुझे रोट पर जाने में मुझे डर लगती है बेटे को मार दिया गया फिर दूसरे बेटे को मार दिया गया मैंने पूछा भी कहां कैसे हुआ तो बताने को रिडी नहीं है डरा हुआ फैमली है एक पत्रकार एक सैनिक की समान जिससे उनके फैंस जो है वो वापस से खुज हो चुके है और शायद बाहर रहने वाली लोग जो जेल से बाहर है जो रहा है जो विल्कुल आजाद घूम रहे है उन्होंने भी नहीं सोचा कि कुछ ऐसा स्टेप उठाना चाहिए मैं बता दू कि 18 अगस्त के सुबद 4 बज दिया जाता है और उसके बाद कोई मीडिया हाइलाइट टेगी न्यूस नहीं बन पाता है अब क्यों नहीं बन पाता है तेगलवा बाबा बहुत इंपोर्टेंट है कि लपूसा सा चीन बहुत जादा इंपोर्टेंट है इसका तो आप डिसीजन लीजे कि क्या इंपोर्ट परिवार के साथ इतना गलत हुआ है उसको सुबह चार बज़े भून दिया गया उसके परिवार के साथ खड़े होई है आप और जाके कुछ आर्थिक तरीके से मदद कीजिए हमारे साथ करन जी सबसे पहले बहुत-बहुत स्वागत है हमारे चानल पर बहुत-बहुत मंदल के जब हांच काटे थे एक समाज के लिए तो मनेश कर सब्सेब आप पर रिपोर्डिंग करने गये और वहीं दैनिक जागरण-जागरन का जो रिपोर्टर जिक्सी हत्या हुई है वहा पर मिले थे पास जाई है और अपना परिवार समझ कर जो भी स्टों अपना परिवार समझ कर पत्रकार की फेमिली पत्रकार मेरा माइ जब तक भाई से बात नहीं होती पतक उसको सोती नहीं हूँ इसको पता कि हाँ जब चिराग बुझ गया दो बच्चे हैं शुकि आज अनात हो गया उसके फादर करने में सक्षम अब नहीं है तो उनका घर का इस्तिति बहुत से बत्तर और एक चीज़ और हमारी राज की रख्षा करते हैं राजा होते हैं राजा की अधिकार बनता है कि प्रजा का सुक्सांति और चैन की जिंद्गी देना तो यह कहते हैं कि भी हर में अपराधी नहीं है ग्राफी बहुत कम है तो तो राजा तो कर नहीं पा रहा है तो फिर मेरा भाई ने बहुता कि यहां जाओ उसके पास और मुद्दा उठाना कि यहां जे इसके परिवार को कोई मगा थाम ले चाहे सरकारी जौब मिल जाए से नितिश कुमार जी से अगरा करना आपने ने मदद किया था आपके बड़े सारे पहले वीडियो जाए थे जिसमें आपने खुद कहा था कि आर्थिक रूप से तूट चुके हैं आपको बहुत जादा आर्थिक तरीके से परिशानी हैं अब घर की जो आहाला थे वो बिगर रहे हैं इसके बीच में यह नहीं लगा क चलो खड़े हो जाते हैं जाके बादचीत कर लेते हैं लेकिन आर्थिक रूप से क्या ही मदद करना है भाई ने कुछ और ही बोला था कि कुछ और ही अमांट करने के लिए लेकिन हमारी इस्तिती थोड़ा सा खराब है लेकि फिर भी हम लोग एक आउनाजार की है और आगे भी करेंगे आनवल टाइम में जब भी जुरूत पड़ती उस फैमिली को कभी भी मैं अपना भी नंबर दिया हो अपनी मा का भी नंबर दिया हो कभी मेरी फैमिली की जुरूत पड़ती है मनिस की फैमिली की जुरूत पड़ती है तो हमारा फैमिली हमेसा उसके फैमिली के स पूछा बहुत डरी हुई है जब उनके फादर बोले कि हाज मुझे रोट पर जाने में मुझे डर लगती है बेटे को मार दिया गया फिर दूसरे बेटे को मार दिया गया मैंने पूछा भी कि हाज कैसे हुआ तो बताने को रेडी नहीं है डरा हुआ फैमिली है अभी एक सुरत देख रहा है लोग उस चेरा देख रहा है कि मेरे बच्चा जो बच्चे बच्चे उसकी कहीं हत्या ना हो जाए उसकी कोई दिकत ना हो जाए इसलिए फैमिली बहुत डरा हुआ लेकिन जो हुआ बहुत गलत हुआ दो दो चिराग उस घर से मगर मिट गई एक चीज लेकिन हम अगर इकठा रहेंगे ना तब किसी पत्रकार की हत्या नहीं होगी एक पत्रकार एक सैनिक की समान होती है सैनिक क्या करती है आर्मी क्या करती है देश की रक्षा करती है और पत्रकार क्या करता है समाज की रक्षा करता है यहीं समाज कोई कमी होती है यह कहीं कुछ होती हीया, तो उसकी आवाज ऊचता है, हमारी आवाज बनता है, यहीं पद्रिकार आज सुरक्ष्थ नहीं है. suit का जो Sharuku बहुत। भीनाडे जखनाव सहले मतला है, लोगों के बारे में बात कीजिए ओस कि खत्रा वले इंसान जो है वो इतनी बड़ा एक स्ट्रेप उठा तो उन पर होना ही चाहिए एनसे उन पर लगना चाहिए एक दोड़ था जब सीवान में पत्रकार का हत्या हुआ करता था उनका भी दो तिन भाई का हत्या हो गया था आज फिर अररिया में पत्रकार के दो भ पराद होता है लेकिन उसके बाद प्रसाशन कैसा उस पर इस्टेप लेती है कैसा कदम उठाती है वो मैटर करता है कि आप क्या समझ रहे क्या सोच रहे समाज को किस तरीके से आप आगे ले जाना चाहते हैं और कोई विशेस बाचीत आप से मनीज कशप की होई होगी जी ए परिवार को जाके वहां पर उनका हाल चाल जानना और आर्थिक कुछ सहयोग पहुंचाना यही टाइप का उनका संदेश था इस इस्तिती में जबकि आर्थिक इस्तिती बहुत ही खाड़ाब है लाचार है उसके बाद लोगों के लिए सोचना और वैसे ब्यक्ति पे एनसे लागाना कहां से जायज हो सकता है इन सारे इंसिडेंट के बाद मेरे मन में एक पहले का दोहराता है जो एक इंसिडेंट हुआ था बड़े पत्रकार थे जिनको एक हॉस्पिटल में जाने से रोका जा रहा था और बेदखल कर दिया आगया महां के दरवाज़े से और एक मा इस पिटल को तीन आइसी यू बेड़ दिया गया था जिस पिटल में पतरकार को घूसने से रोक आ गया था और वैसे मतलब यह जो इतने ऐसे करन जी से लगातार हम परिशान करते रहेंगे बातचीत करते रहेंगे क्या मनीश जी बोल रहे हैं वो आप तक पहुंचाते रहेंगे मिलते हैं अगले वीडियो में एक नहीं कानी और एक नहीं जानकारी के साथ बहुत बहुत शुक्रिया